नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे hp tet 2022 के लिए साइकोलॉजी के 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए थे। तो जो भी कैंडिडेट hp tet का एग्जाम देने जा रहे हैं, इस वीडियो को जरा भी मिस ना करें, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन जो हैं वो hp tet के एग्जाम में रिपीट हो सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 देखिए, according to Dewey education is, Dewey के अनुसार शिक्षा है एक, तो डेवी के अनुसार शिक्षा एक सोशल नीड है, सामाजिक आवश्यकता है। ए ऑप्शन इसमें राइट आंसर होगा। Next question, any teacher can become favourite among his student why. कोई भी शिक्षक अपने विद्यार्थियों के बीच पसंदीदा बन सकता है, तो वो बन सकता है उनके साथ सहानुभूति का व्यवहार करके। सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा देखिए राइट आंसर होगा, behaving with them in a sympathetic manner. आगे next question, lesson planning should be guided primarily by the consideration of, पाठ्य योजना प्राथमिक तौर पर निम्न के विचारण द्वारा गाइड की जानी चाहिए। तो ये गाइड की जानी चाहिए पाठ्य चर्चा के लक्ष्यों पर, the curriculum of goals. B option यहाँ पर देखिए इसका राइट आंसर होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, beside teaching as a teacher what type of attitude you will display regarding other activities of the school. शिक्षण के साथ साथ एक शिक्षक के रूप में अन्य शालेय कार्यकलापों के विषय में आप किस प्रकार की अभिवृत्ति प्रदर्शित करेंगे। तो पॉजिटिव आंसर इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन देखिए, सकारात्मक। Next question, the school is, पाठशाला है एक, तो पाठशाला एक समाज का लघुकृत रूप है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा, miniaturised from a society. Next question देखिए, which quality of the teacher is liked the most by students. विद्यार्थियों के द्वारा शिक्षण का कौन सा गुण सबसे अधिक पसंद किया जाता है? तो ये किया जाता है his impartiality, यानी कि उसकी निष्पक्षता। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, little children are highly agile and active, you should. छोटे बच्चे उच्चतर रूप से फुर्तीले और सक्रिय होते हैं, आपको, तो क्या इसमें राइट आंसर होगा? आपको उनकी गतिविधि की सहायता से उन्हें उपयोगी शिक्षा देनी चाहिए, यानी कि डी ऑप्शन इसमें देखिए इसका राइट आंसर होगा, give them useful education with the help of their activity. आगे next question, the first ever district which had achieved full literacy is, वह सबसे पहला जिला जहां पूर्ण साक्षरता हासिल की गई है, तो वह जिला था, वह जिला था एर्नाकुलम, केरल का जिला था। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे next question, the evaluation of personality is best made through the use of, व्यक्तित्व का मूल्यांकन सबसे उत्तम रूप में निम्न के उपयोग के द्वारा किया जा सकता है। तो ये किया जा सकता है प्रोजेक्टिव टेस्ट के द्वारा, प्रक्षेपी प्रशिक्षण परीक्षण के द्वारा। देखिए डी ऑप्शन यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। आगे देखिए next question, why physical health is also necessary along with mental health for a teacher. शिक्षण के लिए मानसिक स्वास्थ्य के साथ ही शारीरिक स्वास्थ्य भी आवश्यक क्यों होता है? क्योंकि पढ़ाते समय शिक्षक को कक्षा में बहुत सक्रिय रहना पड़ता है और पढ़ाने में शारीरिक तथा मानसिक दोनों प्रकार के क्रियाकलाप आवश्यक होते हैं। तो इसमें देखिए ए और बी राइट आंसर हो गए। डी ऑप्शन देखिए ए और बी दोनों ही।
आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इफ अ प्लेयर या student breaks the rule of the game you will, यदि एक खिलाड़ी या विद्यार्थी खेल के नियम भंग करता है तो आप उसे क्या करेंगे? तो उसे अपने खेल को प्रोन्नत करने का एक मौका देंगे, यानी कि give him a chance to improve his game. B option इसमें देखिए राइट आंसर होगा इसका। आगे next question, if a boy is injured in an accident you will, यदि एक बालक दुर्घटना में आहत हो जाता है तो आप तो क्या करेंगे? वो उसे प्राथमिक चिकित्सा देंगे, give him first aid. B option इसमें देखिए ये राइट आंसर होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which type of leadership is considered the best, किस प्रकार का नेतृत्व सर्वोत्तम माना गया है? तो डेमोक्रेटिक जो है ये सर्वोत्तम माना गया है, तो लोकतांत्रिक, सी ऑप्शन इसमें देखिए राइट आंसर होगा। आगे next question, the first school of the infant is, शिशु की पहली पाठशाला। तो शिशु की पहली जो पाठशाला है वो है उसकी माता, हिज मदर। सी ऑप्शन यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स वीडियो को जरा भी स्किप ना करें क्योंकि इसी प्रकार के क्वेश्चन जो है टेट के एग्जाम में आने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखें और साथ के साथ में शेयर भी कर दें इसको। आगे देखिए next question, four distinct stages of children's intellectual development are identified by, बच्चे के बौद्धिक विकास की चार स्पष्ट अवस्थाओं की पहचान की गई थी। तो किसने की थी? ये की थी पियाजे के द्वारा, पायगट के द्वारा। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे next question, in personality as well as intelligence heredity plays, व्यक्तित्व के साथ ही साथ बौद्धिकता में अनुवंशिकता निर्वाह करती है। तो ये करती है अ नॉर्मल रोल, एक नाम मात्र की भूमिका निर्वाह करती है। ए ऑप्शन यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। आगे देखिए, for primary school children which of the following is better, प्राथमिक शालेय बच्चों के लिए निम्न में से क्या बेहतर है? और देखिए तो इनमें से जो बेहतर है वो है हैंड्स ऑन एक्सपीरियंसेस, अनुभव। तो इसमें सी ऑप्शन यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा। आगे देखिए next question, if a child has mental age of five years and chronological age of four years then what will be the IQ of the child. यदि किसी बच्चे की मानसिक उम्र पाँच वर्ष है और अनुक्रमिक उम्र चार वर्ष है तो बच्चे का आईक्यू क्या होगा? तो आईक्यू निकालने का जो एक फॉर्मूला है वो क्या है? वो फॉर्मूला है M A upon C A multiply by hundred, यानी कि mental age upon chronological age multiply by hundred. तो इसमें देखिए मेंटल एज कितनी दी गई है फाइव और क्रोनोलॉजिकल एज दी गई है फोर, तो मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे और फोर से डिवाइड हो जाएगा हंड्रेड ट्वेंटी फाइव से, और twenty five five are one hundred twenty five. तो इसमें देखिए डी ऑप्शन हमारा राइट आंसर होगा एक सौ पच्चीस, उसकी जो उसका बच्चे का आईक्यू जो होगा वो होगा एक सौ पच्चीस। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे पूछा गया है, who was the pioneer of classical conditioning, शास्त्रीय अनुकूलन के प्रवर्तक कौन थे? तो ये जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से डी राइट आंसर होगा नन ऑफ दीज, क्योंकि फ्रेंड्स शास्त्रीय अनुकूलन के प्रवर्तक थे क्लासिकल कंडीशनल के जो प्रवर्तक थे वो थे इवान पेवलोव, जो कि ऑप्शन में नहीं दिए गए हैं, इवान पेवलोव। आगे next question, the first stage in the learning of a skill is, कौशल अधिगम की प्रथम अवस्था कौन सी है? कौशल अधिगम की प्रथम अवस्था है इमिटेशन, अनुकरण। ए ऑप्शन इसमें राइट आंसर होगा।
Next question, who is known as the father of educational psychology? शैक्षणिक मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो फादर ऑफ एजुकेशनल साइकोलॉजी ये कहा जाता है हर्बर्ट को। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे next question, the use of audio visual materials aids in the classes. दृश्य श्रव्य सामग्री साधनों का प्रयोग कक्षा में होता है तो ये होता है उन विद्यार्थियों के लिए अधिक उपयोगी जो धीमे सीखते हैं, more useful for those students who are slow learners. B option यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा। Next question, the activity technique is, कार्यकलाप तकनीक है एक, तो कार्यकलाप तकनीक जो है ये है स्टूडेंट सेंटर्ड, विद्यार्थी केंद्रित। डी ऑप्शन यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, when was operation black board commenced in India? Operation black board Bharat में आरंभ किया गया था कौन से वर्ष में? ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड तो ये आरंभ किया गया था 1990 में, 1990 में। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, the trial and error method of instruction is best enhanced by. निर्देशों की प्रयास और त्रुटि पद्धति को सर्वोत्तम रूप से आगे बढ़ाया गया है, ये बढ़ाया गया है इंडिपेंडेंट स्टडी, स्वतंत्र अध्ययन द्वारा। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, what should be the minimum distance between the book and the eye while reading? पढ़ने के समय आंखों और किताब के बीच कम से कम कितनी दूरी होनी चाहिए? तो ये दूरी होनी चाहिए 12 इंचेस की। सी ऑप्शन यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा। Next question, who gave the trilingual formula? त्रिभाषिक सूत्र किसने प्रस्तुत किया है? तो त्रिभाषिक सूत्र ट्राइलिंगुअल फार्मूला जो ये प्रस्तुत किया है राधा कृष्णन आयोग ने, राधा कृष्णन कमीशन ने। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, which of the following comprise teaching skill? निम्न में से क्या शिक्षण कौशल समाहित करता है? तो वो है एक्सप्लेनिंग, यानी कि व्याख्या करना। ए ऑप्शन यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। Next question, why which of the following methods of teaching curiosity can be developed and enriched in students? निम्न में से किस शिक्षण पद्धति के द्वारा विद्यार्थी में जिज्ञासा अधिक विकसित और समृद्ध की जा सकती है? ये की जा सकती है स्वतः शोध पद्धति के द्वारा, यानी कि ह्यूरिस्टिक मेथड। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, the personal factors which affects learning is. अधिगम को प्रभावित करने वाले व्यक्तित्व कारक हैं, कौन से हैं वो? मैच्योरेशन एंड एज, यानी कि परिपक्वता और आयु। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, right to education act 2009 specifies the minimum number of working hours per week for the teacher is. शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 यह निर्दिष्ट करता है कि शिक्षकों के लिए प्रति सप्ताह कम से कम कार्य घंटे निम्न अनुसार होने चाहिए। कितने होने चाहिए? 45 घंटे होने चाहिए, 45 आवर्स। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, cognitive development means, संज्ञानात्मक विकास का आशय है, तो इसका जो अर्थ है वो है डेवलपमेंट ऑफ इंटेलिजेंस, बौद्धिकता विकास। डी ऑप्शन यहाँ पर देखिए ये राइट आंसर होगा।
आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, but suggestion were given by the Mudaliar commission. Mudaliar commission के द्वारा क्या सुझाव दिया गया था? तो मुदालियर कमीशन जो था उसके द्वारा सुझाव दिया गया था बाईलिंगुअल फार्मूला, द्विभाषिक सूत्र। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे next question, dyslexia is associated with, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार रिपीट होता है ये साइकोलॉजी वाले सेक्शन में। Dyslexia is associated with, dyslexia का संबंध है तो इसका जो संबंध है वो है पठन विकृति से, रीडिंग डिसऑर्डर से। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, gifted students are, विलक्षण या गिफ्टेड विद्यार्थी होते हैं तो ये होते हैं डाइवर्जेंट थिंकर्स, यानी कि अपबिंदुक चिंतक होते हैं। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, the modern philosophy begins with, आधुनिक दर्शन शास्त्र की शुरुआत होती है, ये होती है देकार्त से। सी ऑप्शन यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा। Next question, primary group is, प्राथमिक समूह है, तो प्राइमरी ग्रुप जो है वो है क्लासरूम ग्रुप, कक्षा का समूह। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर। और next question, which of the following is a barrier to social change, निम्न में से कौन सा एक तत्व सामाजिक परिवर्तन में रुकावट है? तो वो है पॉवर्टी, गरीबी। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा इसका। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लैंग्वेज प्ले रोल इन, भाषा भूमिका निभाती है, तो ये भूमिका निभाती है आइडेंटिटी में। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा, पहचान में। Next question, Aurobindo's views on education give importance to, शिक्षा पर अरविंद के विचार महत्व देते हैं, तो शिक्षा पर अरविंद के जो विचार हैं ये महत्व देते हैं रिलीजन को, धर्म को। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे next question, national council on women education setup in, राष्ट्रीय महिला शिक्षा परिषद गठित की गई, तो राष्ट्रीय महिला शिक्षा परिषद ये गठित की गई थी 1958 में, उन्नीस सौ अट्ठावन में। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे next question, who developed the concept of mind mapping, किसने माइंड मैपिंग की अवधारणा को विकसित किया था? माइंड मैपिंग ये वाली अवधारणा विकसित की थी टोनी बुजान ने। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे next question, which of the following is not a component of cognitive competence, यानी कि निम्न में से कौन सा एक बोधात्मक दक्षता का घटक नहीं है? तो ये है आज्ञा पालन, यानी कि ओबीडियंस, इसमें राइट आंसर होगा C option. Next question, inquiry learning is conducive for development of, परिप्रेक्षा अधिगम किसके विकास में सहायक है? तो परिप्रेक्षा अधिगम या इंक्वायरी लर्निंग ये सहायक है सृजनात्मकता के विकास में, क्रिएटिविटी के विकास में। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, mainstreaming is including in, मुख्य धारा अनुकरण समाविष्ट है, मुख्य धारा अनुकरण या मेन स्ट्रीमिंग ये समाविष्ट है स्पेशल एजुकेशन में, विशेष शिक्षण में। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, और defining characteristic of trait is that they are, विशेषताओं को परिभाषित करने का अभिलक्षण यह है कि वे कि वे ऑब्जर्व्ड, यहाँ पर देखिए अवलोकन किए गए हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा, ऑब्जर्व्ड।
आगे next question, which of the following commission is also known as Calcutta University Commission. निम्नलिखित में से कौन सा आयोग कलकत्ता यूनिवर्सिटी आयोग के नाम से भी जाना जाता है? कलकत्ता यूनिवर्सिटी आयोग ये जाना जाता है सैडलर कमीशन जो है इसे कलकत्ता यूनिवर्सिटी आयोग के नाम से भी जाना जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे next question, learning leads to the formation of, अधिगम निम्न के बनने की ओर अग्रसर करता है। तो ये करता अग्रसर करता है एटीट्यूड की ओर, अभिवृत्ति की ओर। डी ऑप्शन इसमें देखिए राइट आंसर होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, teachers training college was established in Madras in which year. Teachers training college की स्थापना मद्रास में किस वर्ष की गई थी? तो टीचर ट्रेनिंग कॉलेज की स्थापना की गई थी अठारह सौ छप्पन में मद्रास में। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, और teacher is concern more about the educational process than with the formation of its. एक शिक्षक की मुख्य चिंता शिक्षण प्रक्रिया के बारे में होती है बजाय कि उसके, तो, तो किसके बजाय, लक्ष्य निर्माण और उद्देश्य निर्माण के बजाय। तो यहाँ पर देखिए बोथ राइट आंसर होगा, ए एंड बी दोनों ही, सी ऑप्शन। आगे next question, what is the main centre of informal education. अनौपचारिक शिक्षा का मुख्य केंद्र क्या है? तो अनौपचारिक शिक्षा का मुख्य केंद्र, इनफॉर्मल एजुकेशन का मुख्य केंद्र जो है रेडियो एंड टेलीविजन भी है, सोसाइटी भी है, फैमिली भी है। तो इसमें डी राइट आंसर होगा, ऑल ऑफ these. आगे next question, who said the true basis of education is the study of the human mind. किसने यह कहा है कि शिक्षा का वास्तविक आधार मानव मस्तिष्क का मस्तिष्क का अध्ययन है? तो ये ये जो शब्द हैं ये हैं अरविंद घोष के शब्द हैं, इन्होंने कहा था ये। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who among the following propounded socialism in education. निम्न में से किसने शिक्षा में समाजवाद को प्रचलित किया था? तो शिक्षा में समाजवाद को प्रचलित किया था स्टालिन ने। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे next question, education develops child dash. शिक्षा बच्चे के अंदर डैश का विकास करती है। तो शिक्षा जो है बच्चे के अंदर विकास करती है इनेट पावर्स का, सहजात शक्ति का। डी ऑप्शन यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा। आगे next question, medieval period was dominated by dash education. मध्यकाल डैश शिक्षा से छाया हुआ था। तो मध्यकाल जो था ये छाया हुआ था इस्लामी शिक्षा से। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, a school is a miniature dash. विद्यालय एक छोटा डैश है। तो विद्यालय जो है एक छोटा समाज है, सोसाइटी है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे देखिए next question, performance tests are termed as dash. प्रदर्शन कसौटी को क्या कहते हैं? प्रदर्शन कसौटी इसको कहते हैं अमौखिक कसौटी, नॉन वर्बल टेस्ट भी इसको कहते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे next question, according to psychology all education is dash. मनोविज्ञान के मुताबिक सारी शिक्षा डैश है। तो मनोविज्ञान के मुताबिक जो सारी शिक्षा है वह है स्व शिक्षा, सेल्फ एजुकेशन। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, who among the following was the first man to describe null hypothesis. निम्नलिखित में से कौन सा वह पहला आदमी है जिसने अमान्य परिकल्पना का वर्णन किया था? अमान्य परिकल्पना, तो इसका वर्णन किया था सबसे पहले रोनाल्ड फिशर ने। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा।
Next question, psychoanalysis was propounded by, मनोविश्लेषण को किसने प्रचलित किया था? साइको एनालिसिस, तो मनोविश्लेषण को प्रचलित किया था एस फ्रायड ने। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा, S Freud. Next question, I Q is equal to M A upon C A multiply by hundred, the above equation was developed by, यानी कि I Q निकालने का ये फॉर्मूला हमने पिछले क्वेश्चन में भी डिस्कस किया था, mental age upon chronological age into hundred, इसको किसने विकसित किया था? तो इस फॉर्मूले को विकसित किया था वीनेट ने। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा बीनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, cognition can be stated as dash, संज्ञान को डैश भी कहा जा सकता है। तो संज्ञान को नोइंग भी कहा जा सकता है, जानकारी भी कहा जा सकता है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। और next question, creativity increases with dash, रचनात्मकता डैश के साथ बढ़ती है। तो रचनात्मकता क्रिएटिविटी ये बढ़ती है एक्सपीरियंस के साथ, अनुभव के साथ। सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। आगे next question, mental deficiency indicates IQ ranges, मनोवैकल्प्य dash बौद्धिक स्तर पर सूचित करता है। तो मेंटल डेफिशिएंसी आईक्यू रेंज कितनी है? जीरो से सेवेंटी। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा इसका। आगे next question, complex of colleges is called dash, कॉलेजों के समूह को क्या कहते हैं? कॉलेजों के समूह को कहते हैं फेडरल यूनिवर्सिटी। बी ऑप्शन यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा यहाँ। Next question, the aim of education in Vedic system of education is, शिक्षा की वैदिक पद्धति में शिक्षा का लक्ष्य क्या है? तो शिक्षा का लक्ष्य जो है व्यक्तित्व विकास भी है, चरित्र निर्माण भी है, संस्कृति का संरक्षण भी है। तो D option all of the above right answer होगा इसमें। Next question, the main feature of Muslim education was, मुस्लिम शिक्षा की मुख्य विशेषता क्या थी? तो मुस्लिम शिक्षा जो थी इसकी मुख्य विशेषता थी मुस्लिम धर्म का प्रचार, propagation of Muslim religion. C option यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगले नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देशज विद्यालयों की डैश द्वारा प्रशंसा की जाती थी। देशज विद्यालय जो थी उनकी प्रशंसा की जाती थी एडम द्वारा। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा एडम। आगे next question, secondary education commission was established in, माध्यमिक शिक्षा कमीशन की स्थापना कब हुई थी? तो माध्यमिक शिक्षा कमीशन की स्थापना, सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन की स्थापना हुई थी 1952 में, उन्नीस सौ बावन में। सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Kothari commission was formed under education minister, Kothari commission dash शिक्षा मंत्री के कार्यकाल के अंतर्गत बनाया गया था। तो जो कोठारी कमीशन था ये बनाया गया था एमसी छागला जो शिक्षा मंत्री थे उनके कार्यकाल के अंतर्गत। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा एमसी छागला। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, और draft of challenges in education was published in, और draft of challenges in education कब प्रकाशित हुई थी? तो ये प्रकाशित हुई थी अगस्त 1985 में, सॉरी अगस्त 1985 में। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, a child from a disorganised home will experience the greatest difficulty with, एक अव्यवस्थित घर के बच्चे को सबसे ज़्यादा कठिनाई किससे होगी? तो उसको सबसे ज़्यादा कठिनाई होगी इंडिपेंडेंट स्टडी में, स्वतंत्र अध्ययन में। बी ऑप्शन यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, suppose 14 years old girl has taken to wearing the same style sweaters that her teachers wear, then this form of behaviour is known as. अगर 14 वर्ष की लड़की को उसी तरह का स्वेटर पहनने दिया जाए जैसा उसकी शिक्षिका पहनती है तो इस तरह के बर्ताव को क्या कहेंगे? तो ये जो बर्ताव है इसको कहेंगे एकात्मीकरण, यानी कि आइडेंटिफिकेशन। सी ऑप्शन यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा। Next question, the essential object for the full development of young ones is. बच्चे के पूरे विकास के लिए महत्वपूर्ण वस्तु क्या है? तो पूर्ण विकास के लिए बच्चे की जो महत्वपूर्ण वस्तु है वो है गेम्स एंड स्पोर्ट, खेलकूद और मनोरंजन। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे देखिए next question, if you wish to maintain a sweet relation with others the important tool for you is. अगर आप दूसरों से मधुर संबंध बनाए रखना चाहते हैं तो आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण साधन क्या है? तो सबसे महत्वपूर्ण साधन वो है टू ट्रस्ट देम ऑनेस्टली, ईमानदारी से उन पर भरोसा करना। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे next question, to control the population growth in our country suitable way is. हमारे देश की बढ़ती आबादी को नियंत्रण में लाने के लिए उपयुक्त तरीका कौन सा है? वो तरीका है लोगों को छोटे परिवार और उसके फायदों से विज्ञ करवाने के लिए पब्लिक मीडिया के जरिए आकर्षक कार्यक्रमों को फैलाना। बी ऑप्शन देखिए इसमें राइट आंसर होगा। आगे next question, the best way to rid a boy of his misbehaviour is. एक लड़के को उसके दुर्व्यवहार से दूर करने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? तो लड़का अगर कोई दुर्व्यवहार करता है तो उसे दूर करने का सबसे अच्छा तरीका है उसे लगातार शिक्षा देना, to educate him consistently. C option यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा। आगे next question, raising knowledge to wisdom is real education was said by. ज्ञान को बुद्धिमत्ता की ओर उठाना वास्तविक शिक्षण है, ये कहा गया था। तो ये कहा गया था छांदोग्य उपनिषद में। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, who is the propounder of Dvaitadvaita? Dvaitadvaita में पारंगत कौन हुआ है? द्वैताद्वैत में पारंगत हुआ है निम्बार्क। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा निम्बार्क। आगे next question, the Wardha scheme is also known as by which of the following scheme? Wardha योजना को निम्नलिखित में से किस योजना से भी जाना जाता है? तो वरदा योजना को जाना जाता है बेसिक एजुकेशन के नाम से भी, बेसिक एजुकेशन आधार शिक्षा। डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। आगे देखिए next question, who said this? The teacher is not an instructor और task master, he is a helper and guide. किसने यह कहा है कि शिक्षक कोई एक निर्देशकर्ता अथवा कठोर अधिकारी नहीं है, वह है एक सहायक तथा गाइड। तो ये जो शब्द हैं ये हैं अरविंद घोष के। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, modern philosophy synthesis, आधुनिक दर्शन शास्त्र संश्लेषण करता है, तो ये करता है साइंस का। सी ऑप्शन यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a child is working very hard for her examination, her behaviour is an indicator of her. एक बालिका अपनी परीक्षा के लिए बहुत कठिन परिश्रम करती है, उसका व्यवहार सूचक है उसके तीक्ष्ण संज्ञानी योग्यताओं का, यानी कि शार्प कॉग्निटिव एबिलिटीज़ का। ए ऑप्शन यहाँ पर इसका राइट आंसर रहेगा।
आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सोशलाइजेशन रिक्वायर्स, समाजीकरण में आवश्यकता पड़ती है। तो समाजीकरण में आवश्यकता पड़ती है टीचर्स की भी, रिवार्ड्स की भी, रीइंफोर्समेंट की भी, तो इसमें डी राइट आंसर होगा, ऑल ऑफ दीज हमारा। और next question, participating in the removal of illiteracy is, निरक्षरता को दूर करने में सहभागिता है एक, यह एक सोशल चेंज, सामाजिक बदलाव है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, national policy on education NPE was started in, शिक्षण पर राष्ट्रीय नीति एनपीई आरंभ की गई, तो ये आरंभ हुई थी 1986 में। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा 1986। Next question, right to education act was passed in, शिक्षा का अधिकार अधिनियम पारित हुआ था, शिक्षा का अधिकार ये अधिनियम पारित हुआ था 2009 में। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और child is born with some, एक बालक जन्म लेता है कुछ डैश के साथ, तो एक बच्चा जो है वो जन्म लेता है, क्वालिटीज़ भी होती हैं, ईगो भी, इनेट ड्राइव्स भी, तो इसमें डी ऑप्शन हमारा राइट आंसर होगा, ऑल ऑफ दीज, ये सभी। Next question, what will be the IQ of a 12 years old child whose mental age is 9 years, उस 12 वर्षीय बालक का आईक्यू क्या होगा जिसकी मानसिक उम्र 9 वर्ष है। तो इसको निकालने का, आईक्यू निकालने का वही formula M A upon C A into hundred, तो यही फार्मूला है, तो इसको मतलब सॉल्व करके 75 यहाँ पर आएगा, एवरेज जो आएगा 75। आगे next question, an essential aspect of all learning is, सभी सीखने में एक अनिवार्य पहलू है, तो सीखने में जो अनिवार्य पहलू है वो है मोटिवेशन, अभिप्रेरणा। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे देखिए next question, children learn new words for specific object mostly by, बच्चे विशिष्ट विषय के लिए नए शब्दों को सीखते हैं अधिकांशतः, तो सीखते हैं कंडीशनिंग प्रोसेस के द्वारा, अनुकूलन प्रक्रिया द्वारा। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लर्निंग डिसेबल चिल्ड्रन आर, सीखने में अक्षम बच्चे होते हैं, तो सीखने में अक्षम बच्चे होते हैं जो ऑप्शन दिए गए इसमें डी राइट आंसर होगा, इनमें से कोई भी नहीं। Next question, the gland which plays a key role in the development of personality is, व्यक्तित्व के विकास में मुख्य भूमिका निभाने वाली ग्रंथि कौन सी है, वो होती है पिट्यूटरी ग्रंथि। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, a child attitude I don't care is a type of behaviour which can be called, बालक का रवैया मैं परवाह नहीं करता एक उस प्रकार का व्यवहार है जो कहा जाता है, ये जो व्यवहार है ये कहा जाता है पश्चगमन, रिट्रोग्रेशन। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, introspection method lacks in, आत्मनिरीक्षण पद्धति में खामी है, तो आत्मनिरीक्षण जो होता है इसमें खामी क्या होती है, विश्वसनीयता की भी, वैधता की भी, वस्तुपरकता की भी, तो ऑल ऑफ दीज यहाँ पर राइट आंसर होगा इन सभी की। नेक्स्ट क्वेश्चन, और teacher should play the role of, एक शिक्षक को भूमिका निभानी चाहिए, तो शिक्षक को भूमिका किसकी निभानी चाहिए, फैसिलिटेटर, फिलोसफर, लीडर या अथॉरिटी की, तो उसको फैसिलिटेटर की भूमिका निभानी चाहिए। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा।
Next question, Wood's dispatch an important document was released on. Wood का डिस्पैच एक महत्वपूर्ण दस्तावेज जारी किया गया था कौन से वर्ष में? तो वुड डिस्पैच जारी किया गया था 1854 में, अठारह में। सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। Next question, education falls under which list of the constitution of India. शिक्षण भारत के संविधान की किस सूची के अंतर्गत आता है? तो शिक्षण जो है ये आता है समवर्ती सूची, कंकरेंट लिस्ट के अंतर्गत। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if you would be a teacher how would you like to behave with your students. यदि आप एक शिक्षक होते तो अपने विद्यार्थियों के साथ किस प्रकार का आचरण करते? तो इसमें देखिए जनतांत्रिक, डेमोक्रेटिक यहाँ पर राइट आंसर होगा बी ऑप्शन। आगे next question, teaching professional norms are developed by. शिक्षण कार्य के व्यावसायिक मानकों को विकसित किया, शिक्षण कार्य के व्यावसायिक मानकों को विकसित किया है एनसीटीई ने। सी ऑप्शन यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी के साथ अभी हमने हंड्रेड मल्टीपल चॉइस को जो थे एजुकेशन साइकोलॉजी के हमने डिस्कस किए। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन जो है आने वाले hp tet के एग्जाम में ये रिपीट भी हो सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग और जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।